नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो नई नई वैकेंसी की डिटेल के लिए और सभी तरह की जॉब्स अपडेट के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के साथ। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में पर्टिकुलरली उन विद्यार्थियों के लिए जिनको जॉब सर्च करने में या ढूंढने में बहुत ही दिक्कत होती है। अधिकतर युवा जो है वो यूट्यूब, गूगल और फेसबुक और अन्य प्लेटफॉर्म पे घूमते रहते हैं कई के लिए कि वो एक अच्छी सी जॉब ढूंढ पाए, लेकिन उनको पता नहीं है कि ऑथेंटिक जॉब कहाँ से वो उनको मिल सकती है, चाहे वो ऑनलाइन माध्यम हो चाहे वो ऑफलाइन माध्यम हो, ठीक है। और सभी तरह की जॉब्स आजकल मिल जाती है अगर आप सही से ढूंढेंगे, सही आपका प्लेटफॉर्म सही होगा और आपका ढूंढने का तरीका अगर सही होगा तो आपको आराम से जॉब मिल जाएगी जो आप ढूंढना चाहते हैं, ठीक है। आज हम इस वीडियो में पर्टिकुलरली तीन तरह से जो आप जॉब ढूंढ सकते हैं उनके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हम ऑनलाइन माध्यम से कैसे गवर्नमेंट जॉब कैसे ढूंढ, सेकेंड हम बात करेंगे कॉरपोरेट और प्राइवेट जो जॉब होती है उनको आप कैसे ढूंढ सकते हैं, एक और थर्ड आपका होगा आपका ऑफलाइन माध्यम से आप कैसे जो है जॉब सर्च कर सकते हैं। सबसे पहले हम अगर बात करें ऑनलाइन माध्यम से जो कि गवर्नमेंट जॉब्स वगैरह आपको ढूंढ ढूंढ सकते हैं, तो कुछ महत्वपूर्ण साइट्स हैं जिन जो ऑथेंटिक हैं और उनका कंटेंट मुझे पर्टिकुलरली अच्छा लगता है और वो वेबसाइट जो है गूगल पे फर्स्ट पेज पे रन करती है और ऑथेंटिक वेबसाइट है। उनको देख के आप पता लगा सकते हैं कि ये ऑथेंटिक है और डे बाय डे अपडेट होती है। सबसे पहले आपने कभी नाम सुना हो तो मैं एक वेबसाइट का नाम लेना चाहता हूँ जिसका नाम है फ्री जॉब अलर्ट। आप इनकी वेबसाइट पे जाकर सिंपल से आपको गूगल में फ्री जॉब अलर्ट लिखना है, आपको स्क्रीन पे दिख रही होगी उसकी स्पेलिंग फ्री जॉब अलर्ट, ये लिखेंगे तो आपको एक वेबसाइट खुल जाएगी। आप देख सकते हैं इस वेबसाइट पे आपको स्टेट वाइज, ठीक है, कौन से स्टेट में कितनी वैकेंसीज है, ठीक है। उसके अलावा आपको ग्रुप वाइज, ठीक है, कि एसएससी ने कौन सी वैकेंसी निकाली है, बैंक में कौन सी वैकेंसी निकाली है, इंजीनियर्स के लिए कौन सी वैकेंसी है, डिफेंस में कौन सी वैकेंसी है, ठीक है, category wise, education level wise, ठीक है, सभी तरह से आपको कैटेगरी वाइज जो है जॉब दिख जाएगी। बहुत ही ऑथेंटिक और बहुत ही अच्छे तरीके से इन्होंने अपनी वेबसाइट को अपने वेबसाइट के इंटरफेस को जमाया है, जिससे कि किसी भी यूज़र को आसानी होती है अपने लेवल से अपनी पर्टिकुलर कैटेगरी के हिसाब से जॉब सर्च करने में। तो आप इनकी वेबसाइट ट्राई कर सकते हैं। सेकंड मैं बात करूं अगर वेबसाइट की तो वो आती है सरकारी रिजल्ट। सरकारी रिजल्ट भी बहुत ही अच्छी, ऑथेंटिक और जानी मानी वेबसाइट है जो कि आपकी गवर्नमेंट जॉब्स प्रोवाइड कराती है, मतलब उनकी जानकारियाँ प्रोवाइड कराती है, ठीक है। ये जो वेबसाइट है इसमें भी आप जो है exam result, admit card, new vacancies, सभी तरह के अलग अलग फोल्डर देख सकते हैं, ठीक है। जो नई वैकेंसी है वो आपको ऊपर हाईलाइट होती हुई दिख जाएगी। तो ये भी अच्छी वेबसाइट है, आप इसको भी अपने कंसिडरेशन में ले सकते हैं एज ए जॉब फाइंडिंग में, ठीक है। तो सरकारी रिजल्ट सेकंड वेबसाइट हो गई। थर्ड वेबसाइट की अगर मैं बात करूँ जिसको मैं पर्टिकुलरली यूज़ करता हूँ और जो बहुत सिंपल लगती है मुझे, इतना होच पोच नहीं है उसमें, इतना ज़्यादा कंटेंट नहीं है कि मुझे ढूंढने में थोड़ी परेशानी आए। सीधा जाता हूँ, डायरेक्ट देखता हूँ नई वैकेंसी कौन सी आती है और मैं आराम से ढूंढ पाता हूँ। तो ये ये वेबसाइट जो है वो है सरकारी एग्ज़ाम। सरकारी एग्ज़ाम आप गूगल पे सर्च करेंगे आपको सबसे फर्स्ट पेज पे सरकारी एग्ज़ाम मिल जाएगी। ब्लू और वाइट कलर का इंटरफेस है इनका, बहुत बढ़िया वेबसाइट है, आप इसको भी ट्राई कर सकते हैं। तो ये तीन वेबसाइट जो आप ऑनलाइन माध्यम से किसी गवर्नमेंट जॉब को सर्च कर सकते हैं। अगर हम बात करें आगे कि आप जो है कॉरपोरेट जॉब या प्राइवेट जॉब्स को कैसे सर्च कर सकते हैं, तो इसके लिए भी हमने कुछ सोर्स निकाले हैं, कुछ वेबसाइट्स निकाली है जिनसे जो है आप प्राइवेट और कॉरपोरेट जॉब को सर्च कर सकते हैं। देखिए, प्राइवेट जॉब्स और कॉरपोरेट जॉब्स का मैं ऑथेंटिकेशन इसलिए नहीं दे सकता हूँ क्योंकि बहुत बार जो है लोग अपनी वेबसाइट पर कुछ भी डाल देते हैं जो कि फ्रॉड भी हो सकता है। कुछ आपको लिंक दे देंगे, वहाँ पे आप क्लिक करें या किसी और वेबसाइट पे जाएंगे, किसी और नए पेज पे जाएंगे और हो सकता है आपकी बैंक डिटेल वगैरह वो चुरा लें, बहुत बार होता है ऐसा। तो इसलिए मैं उनको रिस्क नहीं लेता हूँ। लेकिन कुछ ऑथेंटिक वेबसाइट है जिनका नाम मैं यहाँ लेके आया हूँ, वहाँ से आप जो है सर्च कर सकते हैं अपने प्रेफरेंस के हिसाब से। सबसे पहली जो वेबसाइट है वो है Indeed dot com. Indeed dot com जो है वहाँ पे आपको सभी तरह की जॉब्स मिल जाएगी, प्राइवेट, कॉरपोरेट, बैंकिंग। जी हाँ, यहाँ पे आपको गवर्नमेंट जॉब तो मिलेगी लेकिन इसके अलावा आपको प्राइवेट जॉब जो है वो भी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। इस वेबसाइट को आप ट्राई कर सकते हैं। दूसरी वेबसाइट में नाम लेना चाहूँगा नौकरी डॉट कॉम का। नौकरी डॉट कॉम भी एक ऑथेंटिक वेबसाइट है, बढ़िया वैकेंसी की डिटेल लेकर आते हैं। ये भी daily wise day to day update रहते हैं। ये भी आपको जो है वो प्राइवेट और कॉरपोरेट सेक्टर की वैकेंसीज प्रोवाइड कराने में सक्षम है। अच्छी, अच्छा कंटेंट होता है इनका भी। थर्ड वैकेंसी की अगर मैं वेबसाइट की बात करूं तो वो है लिंक्डइन डॉट कॉम। जी हाँ दोस्तों, लिंक्डइन, लिंक्डइन डॉट कॉम जो है वहाँ पे आपको एक्चुअली अकाउंट बनाना होता है। बड़ी बड़ी कंपनीज़ के सीईओ और जो बड़े बड़े अधिकारी होते हैं वहाँ पे उनका भी अकाउंट होता है। आप उनको अप्रोच कर सकते हैं डायरेक्ट, उनको मैसेज कर सकते हैं, अपना रिज्यूम सेंड कर सकते हैं। तो ये भी एक लिंक्डइन जो है वो एक तरह से जॉब अपॉर्चुनिटी आपके लिए क्रिएट करता है। और एक और वेबसाइट है जिसका नाम है एन एस ई, आपने सुना हो, national career services. National career services जो है वो आपको एक फॉर्म होता है, इसमें लॉगिन करना होता है आपको अकाउंट अकाउंट बना के। वहाँ फॉर्म आप अपने प्रेफरेंस, अपने एक्सपीरियंस, अपने एजुकेशन क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग वहाँ पे जॉब जो है वो चूज़ कर सकते हैं। ये आपको डायरेक्ट अगर आपके प्रेफरेंस के हिसाब से इनको जॉब मिलती है या फिर इनके पास भविष्य में कभी जॉब आती है ऐसी उस कैटेगरी के हिसाब से, तो ये आपको मेल करके उस जॉब की डिटेल सेंड कर देते हैं। अगर आप उसमें इंटरेस्टेड होते हैं तो अप्लाई नाउ पे क्लिक करके आप जो है इसमें अप्लाई कर सकते हैं।
तो ये तो हो गई आपकी कॉरपोरेट और प्राइवेट सेक्टर के जॉब्स की जानकारी। अगर हम बात करें आगे कि आप ऑफलाइन कैसे किसी भी तरह की वैकेंसीज ढूंढ सकते हैं, तो ऑफलाइन के लिए सबसे बढ़िया सोर्स जो आप जानेंगे वो है आपका रोज़गार समाचार। ये हर सप्ताह आता है, हर सात दिन के भीतर ये रोज़गार समाचार आता है। रोज़गार समाचार में आप सभी तरह की जो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है वो अपनी वैकेंसीज़ की डिटेल यहाँ पर डालते हैं। यहाँ से आप जो आसानी से रोज़गार समाचार को ख़रीद कर या ये ऑनलाइन इसकी पीडीएफ भी मिलती है तो उसको डाउनलोड करके आप जो है वैकेंसीज़ की डिटेल चेक कर सकते हैं। उसके अलावा थर्ड जो ऑप्शन है वो सबसे आसान है, अपने नज़दीकी ऑनलाइन सेंटर पर जाएं। वहाँ पे ऑनलाइन सेंटर अधिकतर जो है वो नई नई वैकेंसी से रिलेटेड जानकारियों का पर्चा अपने ऑनलाइन सेंटर के बाहर चिपका के रखते हैं, तो वहाँ से भी आप जो है वो नई नई वैकेंसीज़ की डिटेल और उनकी जानकारियाँ प्राप्त कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ ये जानकारी आपको समझ में आई होगी। आ, मेरा कुल मिला के उद्देश्य यही था कि कोई भी व्यक्ति अगर जॉब सर्च करने जाता है तो उसको ऑथेंटिक और सही वैकेंसी की जानकारी प्रोवाइड हो और वो सही से जो है और टाइमली जो है उस वैकेंसी में फॉर्म भर सके, इधर उधर घूमे ना। क्योंकि आप बहुत बार सर्च करते हैं, किसी वेबसाइट में जाते हैं तो वो वेबसाइट आपको उसी में उलझा लेती है, क्योंकि नीचे आपको लिंक देंगे, आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे किसी और पेज पे जाएंगे, फिर नीचे जाएंगे वहाँ पे लिंक पे क्लिक करेंगे किसी और पेज पे जाएंगे। ये इनका इंटरनल इंटरनल लिंकिंग होती है वेबसाइट में, जिससे कि एक यूज़र जो है वो उस मायाजाल में अटक जाए और उनको जो है पैसे बनते हैं एडसेंस से, जितना उनका इंप्रेशन जितना उनका पेज भी होता है, और बाई चांस यूज़र जो है फ्रस्ट्रेट होकर एक दो एड्स पे भी क्लिक कर ही देता है। तो इस चीज़ को समझे आप, जो ऑथेंटिक है उसी का यूज़ करें और हर किसी जो फेक लिंक्स जो आती है उन पर क्लिक ना करें। आशा करता हूँ आपको जानकारी समझ में आई होगी। अगली वैकेंसीज़ की डिटेल जो हम लेकर आएंगे वो उसमें आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत दोस्तों।